आज भारतिय स्वतंत्रता संग्राम, समाज सुधार और कला चकत से जुड़ी महान विभूती कमला देवी चटोपाध्याय की जयनती है। बाद में कमला की मित्रता सरोजनी नाइड़ी की छोटी बेहन सुहासनी चटोपाध्याय से हुई, जिन्होंने कमला को अपने बड़े भाई हरिंदरनाथ चटोपाध्याय से मिलवाया। कला और थेटर के प्रेमी कमला और हरिंदरनाथ ने भारी समाजिक विरोध के बावजूद विवाह कर लिया। कमला के श्वसुर एक प्रगतशील विचारक थे, उन्होंने कमला को अपनी शिक्षा जारी रखने के लिए प्रोच्साहित किया। 1927 में कमला इंडियन नैशनल कॉंग्रेस में शामिल हो गई और स्वयम को स्वतंत्रता संग्राम में समर्पित कर दिया। वे सेवा दल में आ गई और इसके बाद नमक सत्याग्रह की प्रबल और मुखर समर्थक बन गई। वे 1930 में नमक सत्याग्रह में बॉम्बे समुद्र तट पर नमक बनाने के लिए महात्मा गांधी द्वारा घूशित साथ सदस्यों के नेत्रेत्व दल में भी शामिल थी। जब दुतिय विश्व इद्ध शुरू हुआ तब कमला देवी इंगलेंड में थी। उन्होंने अन्य देशों के समक्ष भारत के इस्थिते स्पष्ट करने के लिए तुरंत विश्व भ्रमठ चुरू कर दिया और युद्ध के बाद आजादी के लिए अंतराष्टिय समर्थन जुटाया। 1947 के बटवारे के दौरान कमला देवी ने प्रवासियों के लिए नए घर की विवस्था करने में अथक परिश्रम किया। देवी का कला से कहरा लगाओ था। उन्होंने भारत में कला और संस्कृति को बढ़ावा देने का अनवरत प्रयास किया। उन्होंने हस्त शिल्प और कपड़ाव द्योग के पुनरुत्थान पर ध्यान केंद्रित किया। प्रतिष्टित राष्टियर नाटि विद्याले नाशनल स्कूलर अब्रामा के स्थापना का श्रे भी उन्हें ही जाता है। उन्होंने लगभग 20 पुस्तकें ही लिखी जिन में से अधिकांश विदेश यात्राओं के दौरान उनके व्यक्तिगत अनुभावत से प्रेरित हैं। कौत्तमा से सम्मानित किया। 29 अक्तूबर 1988 को कमला देवी चटोपाध्याई ने अंतिम सांस ली। महान विभूत कमला देवी चटोपाध्याई को शत शत नमन। कियों ने आजादी की पहली लडाई के दौरान ब्रिटिश सेना के खिलाफ युद्ध में सक्रिय भाग लिया। हाला कि ब्रिटिश सेनिकों ने उन्हें गरतार कर लिया और उन पर ब्रिटिश शासन के खिलाफ विश्वास खात और विद्रोह का आरोप लगाया गया। बूटा सिंग, चुहूर सिंग और इमाम अली को मौत की सजा सुनाई गई और 3 अपरैल 1858 को उन्हें फासी पर लटका दिया गया। देश के इन महान सपूतों को हमारा शत्शत नमन।